स्टार प्लस का हाई टी आर्पी शो गुम है किसी के प्यार के आज रात के अपिसोड के शुरुआत कहां से होने वाली है आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फोटाफर से इस फीरियो को लाइक शेय करने के घर वापस ना जाने के लिए विराट सर ने और चयवान फैमली ने मुझे बहुत ही जादा बेज़त किया है मेरी इंसर की है इसलिए मैं वहाँ लोट कर नहीं जाओंगी सही यहाँ पर बर्खा को एक सचुएशन देती है और उससे कहती है कि आप खुद बताईए अगर आ मुझे फोर्स ना करे क्योंकि मैं वहाँ पर लोट कर नहीं जाना चाहती तब ये उश्या ताई वापस से सही के पास जाएंगे और से समझाने की कोशिश करेंगे और कहेंगी कि देखो दमार चित यहाँ पर तुम्हारे लिए आये हैं उन्होंने अपनी गल्ते भी मान ली है तुम्हें घर वापस लोट जाना चाहिए सही कहती है कि नहीं मैं घर वापस नहीं जाओंगी और मैं नाकपुर्ट तो कभी भी जाने का सोच भी नहीं सकती इन लोगों ने मेरे साथ जोखिया है वो बुलाने जैसा कुछ है ही नहीं विराट फाइनली यहां से सही को लि मेरी साई वो देख क्यों नहीं रही है चलो मैं तुम लोगों के लिए खाना लगाती हूं मेरी साई को तो बहुत जादा फूक लगी हो कि उसके पेट में चूखे कूद रहे होंगे यहां पर मोहित भी विराट को देखता है और सब घर वालों को बास लगाता है और कहता है कि करिश्मा आई आप सब लोग आईए देखे विराट दादा आ गए है तब ही वहाँ पर पत्र लेखा आ जाती है और वो सई के खिलाफ एक बार फिर से विराट के कान भरने लगती है जब घर वालों को पता चलता है कि विराट मनाने में नाकामियाब हो गया है सई को और उसके साथ वो घर लोटकर नहीं आई है तब पत्र लेखा एक बार फिर से अपनी घटिया चाल चलना शुरू करती है पत्र लेखा यहाँ पर विराट से सई के खिलाफ कान भरते हुए कहती है कि देख रहे हो तो सई कितनी जादा इमोशनल गेम खेलती है उसे पता है कि लो इसका मतलब यह नहीं कि तुम कुछ भी बोलते जाओगी सई के खिलाफ मैं अब एक और शब्द नहीं सुनना चाहता वो मेरी पत्नी है यह देख का अशुरी बहुत जारा खुश होती है और वो विराट को समझाती और कहती है कि बेटा तुम्हारे लिए बहुत जारा पूर हो जाता है कि आखिर वैसा क्या करे कि सही उसको माफ कर दे और घर लोटकर एक बार उसके जिंदिगी में वापस हो जाए और दूसरे तरफ दिखाया जाएगा कि पत्रुलेखा का दिल बुरी तरह से तूच जाएगा और वो विराट के लिए अपने आसु बाती एपिसोर 10 जसके बाद कल क्या होगा आप देखे हमारी नेक्स रिपोर्ट में